नमस्कार दोस्तों, देखिए आज के वीडियो में हम लोग आम आदमी बीमा योजना वाला टॉपिक कवर करेंगे, ठीक है। इसके पहले जो है वो चार क्लास हम लोग का अपलोड हो चुका है। अगर आप लोग वो वीडियो जाके नहीं देखें तो वो वीडियो पहले देख लीजिए, उसके बाद ये वाला वीडियो देखिएगा। देखिए आज जो है कल मौसम बहुत ख़राब था इसलिए सर्वर डाउन था, तो आज वीडियो अपलोड होने में थोड़ा सा टाइम लग गया था। दोपहर को वीडियो अपलोड हुआ, इसीलिए ये वीडियो जो है वो आज लेट आ रहा है, शाम वाला जो वीडियो है वो, क्योंकि मैं चाहता था कि आप लोग को वो देखने के लिए इनफ टाइम मिल जाए, ठीक है, तब ये वीडियो अपलोड हो। तो सीक्वेंस वाइज आप लोग देखते चलिए, एक साथ देखेंगे तो थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा आप लोगों को, ठीक है। तो लगातार जैसे जैसे वीडियो डलता जा रहा है वैसे वैसे देख देखते चलिए। आज थोड़ा सा दिक्कत हो गया था, नहीं तो सुबह वाली वीडियो 10 से 11 बजे के बीच आएगी और शाम को जो वीडियो है वो 6 से 7 बजे के बीच आती है, ठीक है। तो आप लोग इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, telegram channel जरूर ज्वाइन करिए। टेलीग्राम में मैंने ये इन्फॉर्म कर दिया था, ठीक है। और इसका स्क्रीनशॉट आपको अगर चाहिए तो telegram channel ज्वाइन करके टेलीग्राम से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग। और इसका telegram channel का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ठीक है। तो आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए एक करेक्शन है, आ, मनरेगा योजना में मैंने जो आप लोग बताया था कि ड्राफ्टिंग के लिए जो जिन ड्रेज थे, जो उन्होंने मनरेगा को बनाया था, योजना का ड्राफ्टिंग किया था जिन ड्रेज, वो अमेरिका के थे करके, वो अमेरिका के नहीं बेल्जियम के थे। इसको करेक्ट कर लेना, अमेरिका की नहीं बेल्जियम के थे। कमेंट सेक्शन के फर्स्ट नंबर के कमेंट में, पिंड कमेंट में मैंने इसको करेक्शन करवा दिया था। अगर आप लोग पिन कमेंट नहीं देखते हैं तो फिर से एक बार बोल रहा हूँ, पिन कमेंट जरूर देखा करिए, जो फर्स्ट नंबर का कमेंट रहता है वो वो आप लोग को देखना है हर वीडियो के नीचे। जब भी आप लोग वीडियो देखते हैं वो कमेंट देखा करिए, वहाँ पर कुछ करेक्शन रहता है अगर तो मैं वहाँ पर करवाते रहता हूँ, ठीक है। तो हम लोग आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं, आम आदमी बीमा योजना, ठीक है। ये देखिए बीमा क्या होता है, इंश्योरेंस आप लोग सब जानते होंगे, बहुत से लोगों का इंश्योरेंस पॉलिसी होगा भी। आप पहले कोई भी देखिए बहुत सारे इंश्योरेंस पॉलिसीज़ रहते हैं अलग अलग, जो कभी दुर्घटना के लिए होते हैं, कभी और किसी चीज़ के लिए अलग अलग स्कीम के इंश्योरेंस पॉलिसी आते रहती है। बहुत सारी कंपनी है जिसके थ्रू आप अपना इंश्योरेंस करवा सकते हैं। इंश्योरेंस में होता क्या है, आप प्रीमियम भरते जाते हैं और जब किसी दुर्घटना के शिकार होते हैं आप, तो वो प्रीमियम का सीधा एक मुश्त जो पैसा रहता है जो उस स्कीम के तहत रहता है वो आपके फैमिली को मिल जाता है, इसको बीमा कहते हैं। तो इसमें क्या होता है, जो प्राइवेट आप जो बीमा करवाते हैं वो बीमा में प्रीमियम कौन भरता है, आप खुद भरते हैं। लाइफ टाइम आप लोग लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी जैसे जिसको बोलते हैं अगर, तो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी मतलब आपके जीवन का बीमा, तो उसके लिए क्या होता है कि प्रीमियम आप खुद भरते हैं, ठीक है। लेकिन इस योजना में क्या होगा, आम आदमी बीमा योजना ये गवर्नमेंट फंडेड योजना है, ये बीपीएल परिवार के लिए है, बिलो पॉवर्टी लाइन वाले, गरीबी रेखा से नीचे वाले लोगों के लिए। तो इसमें जो प्रीमियम भरेंगे, प्रीमियम का मतलब जो पैसा आप लोग इंस्टॉलमेंट में देते हैं उसको कहते हैं प्रीमियम। हर महीना, हर छः महीना, हर साल अलग अलग इंस्टॉलमेंट होता है, तो उसको कहते हैं प्रीमियम। तो इस प्रीमियम को गवर्नमेंट भरेगी और जो योजना का लाभ मिलेगा वो उस बीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन के नीचे वाले परिवार के सदस्य को मिलेगा। तो किसके लिए ये योजना है, क्या पात्रता है, वो सब हम लोग आज को आज के वीडियो में देखेंगे। आप लोग ध्यान से देखिए और नोट करते चलिए। इसकी शुरुआत कब हुई थी आम आदमी बीमा योजना की? एक फरवरी 2009 कब शुरुआत हुई थी? 1 फरवरी 2009। अच्छे से ध्यान रखना भाई, हर योजना का जो शुरुआत है उसको ध्यान रखना, पूछ देता है। ग्रामीण भूमिहीन, इसका लाभ किसको मिलेगा? ग्रामीण भूमिहीन परिवारों के लिए बीमा योजना। ऐसे ग्रामीण जिनके पास भूमि नहीं है, जिनके पास जमीन नहीं है, वो जमीन नहीं है बिल्कुल भी उनके पास, उनको ग्रामीण गांव के हैं और जमीन नहीं है, भूमिहीन परिवारों के लिए बीमा योजना है, उनको उसका लाभ मिलेगा। इसका संचालन कौन कर रही है? सेंट्रल गवर्नमेंट फंडेड योजना है, भारत सरकार की योजना है, एलआईसी के दो सहयोग से, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन एलआईसी के सहयोग से इसका संचालन कर रही है। एलआईसी का गठन कब हुआ था? 1 सितंबर 1956 को एलआईसी का गठन हुआ था। थोड़ा सा एलआईसी के बारे में भी जान लीजिए, पूछ देता है। 1 सितंबर 1956 को एलआईसी का गठन हुआ था। ये गवर्नमेंट की बीमा कंपनी है, ठीक है। तो इरडा इसके थ्रू ये संचालित होता है। आईआरडीए बीमा नियामक विकास प्राधिकरण, इंश्योरेंस रेगुलेटिंग डेवलपमेंट अथॉरिटी, इसका हिंदी में मतलब है बीमा नियामक विकास प्राधिकरण। ये जो है वो जितने भी इंश्योरेंस कंपनीज है उसको रेगुलेट करती है, ठीक है। इसकी बनाई हुई पॉलिसी के अकॉर्डिंग जो रहते हैं बीमा कंपनी लोग काम करते हैं। तो एलआईसी को कौन रेगुलेट करता है? बीमा नियामक विकास प्राधिकरण। और एलआईसी का गठन को भी ध्यान रखना, ठीक है, इसको पूछ देता है कभी कभी। इसमें प्रीमियम क्या है, मतलब जो इंस्टॉलमेंट में पैसा भरते हैं वो प्रीमियम है दो सौ रुपये हर वर्ष। एक साल में दो सौ रुपये पटाना रहता है, जिसका सौ रुपये केंद्र सरकार देती है और सौ रुपये राज्य सरकार, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट दोनों को बांट लिए हैं। दो सौ रुपये हर साल पटाना रहता है, इसमें सौ रुपये सेंट्रल गवर्नमेंट देती है केंद्र सरकार, और सौ रुपये देती है राज्य सरकार यानी स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। हितग्राही द्वारा कोई भुगतान नहीं किया जाता। जिसका बीमा होगा वो बीपीएल बिलो, बिलो पॉवर्टी लाइन के जो सदस्य रहेंगे, जो लोग रहेंगे उनका होगा, और वो कोई भुगतान नहीं करेंगे, उनको लिए मुफ्त है, उनको कोई भुगतान नहीं करना है, सिर्फ इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवाना है। इसका पूरा फंड जो रहेगी प्रीमियम का वो सरकार देगी, सौ रुपये केंद्र सरकार, सौ रुपये राज्य सरकार। इसको अच्छे से याद रखना। इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, कौन कौन इसके लिए पात्र होगा वो देख लेते हैं। ग्रामीण भूमिहीन परिवार का प्रमुख या परिवार का रोजगार करने वाला व्यक्ति। देखिए, ऐसा कोई व्यक्ति जो ग्रामीण है, पहला तो गांव का है, दूसरा उसके पास जमीन नहीं है, दूसरा तीसरा उसके पास क्या रहना चाहिए, ऐसा कोई व्यक्ति होना चाहिए जो रोजगार करता हो, जिससे उसके परिवार की जीविका चलती हो, ठीक है। कोई भी एक व्यक्ति है वो वो रोजगार करता है, कुछ काम करता है, और उस काम से जो पैसा मिलता है उसको, उससे क्या करता है, उस परिवार की क्या चलती है, जीविका चलती है, जीविकोपार्जन होता है, उससे परिवार उसका, ठीक है, पोषित फलित होता है। तो उस परिवार के लिए क्या होगा, एलिजिबिलिटी, उस व्यक्ति के लिए बीमा होगा। परिवार का रोजगार करने वाला व्यक्ति, उसके एक के नाम पे ये बीमा होगा। जब उसकी मृत्यु हो जाती है या अपंग हो जाता है या आंशिक अपंगता हो जाती है, एक पैर टूट जाता है, एक हाथ टूट जाता है, तो उस तरीके से चीज़ें जब हो जाती हैं तो उसकी फैमिली को वो फंड जो है, वो पैसा जो है, इसका प्रीमियम एक मुश्त भुगतान दिया जाएगा। अब ये कैसा कैसे दिया जाएगा वो दिखा बताता हूँ आपको, ठीक है। उसकी आयु होना चाहिए 18 से 59, 18 टू 59 ईयर, इससे बीच 18 से उनसठ वर्ष के बीच उसकी आयु होनी चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, आयु को अच्छे से याद रखना, ठीक है। उस एक तो क्या होना चाहिए, रोजगार करने वाला व्यक्ति होना चाहिए परिवार का। दूसरा उसकी आयु कितनी होनी चाहिए, 18 टू 59 ईयर के बीच, 18 से उनसठ साल के बीच। अगर वो व्यक्ति उनसठ साल से ऊपर हो गया है तो वो नहीं करा सकता, 18 साल से कम छोटा व्यक्ति है रोजगार करता है तो वो भी नहीं करा सकता, ठीक है। बीपीएल परिवार होना चाहिए, ठीक है, ये भी एक पात्रता है इसकी, मतलब गरीबी रेखा से नीचे का परिवार होना चाहिए। उसके लिए क्या होता है कि चिन्हांकित होता है, पहले सर्वे होता है, सर्वे होने के बाद चिन्हांकित किया जाता है, गवर्नमेंट सर्वे करती है, उसके बाद बताती है कि बीपीएल परिवार है, कार्ड भी जारी होता है, आप लोगों को देखा होगा राशन कार्ड वगैरह जारी होता है बीपीएल परिवारों को, तो बीपीएल परिवार होना चाहिए। और 48 व्यवसाय, अगर वो बीपीएल परिवार है और 48 व्यवसाय का एक लिस्ट बनाया गया है, अगर इन व्यवसायों से भी जुड़ा हुआ है, भले ही उसके पास ज़मीन नहीं है, लेकिन अगर कुछ छोटा छोटा बिजनेस को इसमें ऐड किया गया है, 48 ठो काम करता है अगर, तो भी वो शामिल रहेगा इसमें। जैसे कि कुम्हार है, जैसे कि बढ़ई है, और भी बहुत सारे काम होते हैं, कारपेंटर है, और भी चीज़ें हैं, वो सब 48 ठो है, उसको याद रखने का जरूरत नहीं कौन कौन से व्यवसाय से जुड़ा है। तो ये 48 व्यवसाय में जो लोग जुड़े हुए हैं वो जो है वो इसमें पात्र रहेंगे, मतलब कुछ काम भी कर रहे हैं तो भी इसके लिए पात्र रहेगा। ऐसा नहीं कि कुछ बिजनेस कर रहा है करके उसको अपात्र घोषित कर दिया जाएगा। ये यहाँ पर इसके 48 व्यवसाय का मतलब है, इसको डिटेल में लिख लेना आप लोग, ठीक है। क्या लाभ मिलता है इस योजना का वो देख लेते हैं। अब प्रॉफिट कैसे मिलेगा, देखिए बीमा अवधि समाप्ति के पूर्व सदस्य की मृत्यु हो गई, जितने भी वर्ष का ये बीमा है, ठीक है, ये बीमा अवधि समाप्त नहीं हुई है और जो जिस व्यक्ति के नाम पर बीमा हुआ है, जो बीमित व्यक्ति है, वो उसकी मृत्यु हो जाती है अगर, तो उसकी फैमिली को कितना मिलेगा, तीस हज़ार रुपये मिलेगा, ठीक है। अगर उसकी मृत्यु हो जाती है, बीमा की अवधि समाप्त नहीं हुई है, धीरे धीरे करके इसका प्रीमियम का भुगतान किया जा रहा है और उस व्यक्ति की मृत्यु हो गई, तो बीमित व्यक्ति को, उसके सदस्य को क्या मिलेगा, तीस हज़ार रुपये मिलेगा। नेक्स्ट देखते हैं, दुर्घटना से मृत्यु या आंशिक या स्थायी अपंगता होने पर। देखिए दुर्घटना में अगर कहीं उस जिस व्यक्ति के नाम पर बीमा हुआ है उसकी मृत्यु हो गई, या फिर वो आंशिक रूप से अपंग हो गया, एक पैर टूट गया, एक हाथ टूट गया तब, या फिर स्थायी अपंगता, मतलब आंशिक अपंगता का मतलब एक हाथ टूटा एक पैर टूटा है, स्थायी अपंगता का मतलब पूरी तरीके से अपंग हो चुका है, दोनों हाथ टूट चुका है, दोनों पैर टूट चुका है, तो तीन कंडीशन में उसको दिया जाएगा। देखिए दुर्घटना में मृत्यु हो गई तब फिर पचहत्तर हजार रुपये मिलेगा। स्थायी पूर्ण अपंगता मतलब कि पूरी तरीके से अपंग हो चुका है, दोनों हाथ दोनों पैर टूट चुके हैं, तो पचहत्तर हजार रुपये मिलेगा। और एक आंख या एक पांव टूटा है, मतलब इसको क्या बोलेंगे, आंशिक अपंगता, यहां पर लिखा है आंशिक अपंगता, तो आंशिक अपंगता में एक आंख या एक पांव टूटा है तो सैंतीस हजार पाँच सौ मतलब इसका जस्ट आधा मिलेगा, ठीक है। तो याद रखना, दुर्घटना में अगर कहीं मृत्यु हो गई तो पचहत्तर हज़ार, अगर कहीं पूर्ण अपंग हो गया तो भी पचहत्तर हज़ार रुपये, मृत्यु नहीं हुई है लेकिन पूरा दोनों हाथ दोनों पैर टूट गया है तो पचहत्तर हज़ार, लेकिन एक आंख या एक पाँव टूटा है तो सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये, मतलब आधा उसको मिलेगा, उसके परिवार को मिलेगा, ठीक है। ये क्लियर हो गया, ये पूरा याद रखे रहना ना, अच्छे से ध्यान रखना इसको, तीनों को, इसी को पूछेगा।
अब देखते हैं शिक्षावृत्ति। शिक्षावृत्ति का मतलब स्टाइफंड मान लीजिए आप, इंग्लिश में अगर बोलेंगे स्टाइफंड मिलता है बीमित सदस्य के बच्चों के लिए, जो भी बीमा हुआ है उस व्यक्ति के बच्चों के लिए। अगर कहीं, अच्छा ये इसका लाभ दो ही बच्चों को मिलता है ना, तीन बच्चे हैं तो तीनों को नहीं मिलेगा, दो बच्चे को मिलेगा। नौवीं से बारहवीं पढ़ रहे हैं अगर बच्चे, जिस व्यक्ति की बीमा हुई है, है ना, उसके नौवीं से बारहवीं पढ़ने वाले बच्चे के दो विद्यार्थियों को सौ रुपये प्रति माह मिलेगा। हर माह के लिए सौ रुपये दिया जाएगा दो बच्चों को, जो नाइन्थ क्लास से ट्वेल्थ, ट्वेल्थ क्लास पढ़ेंगे तब। ये कब दिया जाएगा? छः माह ही दिया जाएगा, मतलब छः माह में एक बार दिया जाएगा। हर माह सौ रुपये के हिसाब से दिया जाएगा, लेकिन हर माह नहीं दिया जाएगा, छः माह में एक बार दिया जाएगा। यहाँ लिखा हुआ एक जुलाई और एक जनवरी, तो ये छः माह का गैप है। यहाँ पर एक जनवरी को दिया जाएगा पहला जो छः सौ रुपये है वो, और छः सौ रुपये दिया जाएगा एक जुलाई को। तो हर प्रति छः माह दिया जाएगा, हर छः माह में एक बार एक जो है वो अकाउंट में ट्रांसफर किया जाएगा। हर माह नहीं आएगा, लेकिन हर माह सौ रुपये के हिसाब से दिया जाएगा, इसको याद रखना, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी बीमा, बहुत बड़ी योजना नहीं थी, इसमें इतने ही प्रावधान थे, इसके अलावा कोई प्रावधान नहीं है इसमें, ठीक है। तो इतना ही है इसमें, इसको इससे ज़्यादा इसमें ये सफिशियंट है, इससे ज़्यादा पढ़ने के इसमें रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। तो ये छोटी योजना थी। जब हम लोग नेक्स्ट क्लास में आएंगे तो इसके बाद की योजनाओं को और देखेंगे। तो I hope आप सबको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। telegram channel ज्वाइन करना ना भूलिए, इसके स्क्रीनशॉट के लिए telegram channel आप ज्वाइन करिए, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।